रूस और यूक्रेन में जंग जारी है। के पीछे सालों से चल रही यूक्रेन की तैयारी है। काफी नुकसान भी उठाना पड़ रहा है। रूस को अपने इस अभ्यान पर सवा लाग करोड रुपए खर्च करना पड़ रहे हैं। रूस ने 2014 में यूक्रेन की क्रीमिय प्रायदीब पर हमला कर उस पर कपजा कर लिया था। डोनवास और लोहांसक में भी रूस के अलगाववादियों की मदद से हमला शुरू कर दिया था। यूक्रेन को रूस की जंग की आशंका पहले से थी। इसलिए उसने दुश्मन से निपटने के लिए पहले से ही तैयारियां करने शुरू कर दी थी। यूक्रेन ने अपने इस तैयारी में महला सेनिकों की काफी मदद ली और उनको काफी जादा महतो दिया। यूक्रेन में चार साल पहले महलाओं की बड़े पैमाने पर सेना में भरती शुरू हुई थी। 20-40 साल की महलाओं को कॉमबेटर रोल में आने की इजाज़त दी गई थी जबकि 20-50 साल की महलाओं का सेना में अफसर बनने का मौका भी दिया गया था। मिलिटरी.com की रिपोर्ट के मुताविक 2020 तक यूक्रेन की सेना में 31,000 महला सेनिक थी। इनकी हिस्तेदारी पूरी सेना में 15 फिसदी से जादा थी लेकिन मार्च 2021 तक ये हिस्तेदारी बढ़कर 22 फिसदी से भी जादा पहुँच चुकी है। यूकरेन की सेना में लगवग हर चोथी सेनिक महला है यह हिस्सेदारी दुनिया के जादतर देशों से अधिक है यूकरेन की इस नीती ने उसे जंग के मैदान में रूस के मुकाबले अब तक टिकाए रखा है यूक्रेन की सेना में रेगुलर महला सेनिकों के अत्रिक्त अन्य प्रोफेशन में काम कर रही महलाओं को भी शौर्ट टर्म ट्रेनिंग देकर युद्ध के मैदान में भीजा जा रहा है इन में पत्रकार, लाइबरेरियन, साइकलोजिस्ट, म्यूजिशन को तरजीह दी जा रही है सरकार के इस नियम के बाद बड़ी संख्या में सिविलियन महलाएं भी सेना में भरती होकर रूस के खिलाफ हत्यार उठा रही है जानकार बताते हैं कि यूकरेनी समाज में सेना और सिविलियन में बहुत गहरा भेद नहीं है वहां के लोगों को हमेशा से ही रूस से खत्रा रहा है जिसे देखते हुए महलाएं कहीं न कहीं इस इस्ति के लिए पहले से ही तयार थी यही कारण है कि बड़ी संख्या में सिविलियन महला युद्ध में जा रही है कागज पर देखा जाए तो रूस और यूकरेन का कोई मुकाबला ही नहीं है रूस की सेना में कुल 39 लाख सेनिक हैं जबकि यूकरेन की पूरी आवादी ही 4.5 करोड की है यूकरेन की सेना में कुल 1,10,000 सेनिक हैं ऐसे में यूकरेन ने बड़ी पैमाने पर महलाओं समयत अपने सिविलियन को सेना में शामिल किया है इसके लिए सेना भरती की नियमों में काफी धील दे रही है यही कारण है कि पावरफुल होने के बावजूद रूस के लिए यूकरेन को फटह करपाना इतना आसान नहीं है यूकरेन की रड़नीती का अगला चरड पिछले दो दुनों से देखने में आ रहा है शीर्ष नेत्रित की ओर से अपील होने के बाद अब आम नागरेकों ने भी हत्यार उठा लिये है रड़नीतिक विशेशग्यों का कहना है कि रूस के सेनिकों के लिए आम यूकरेनी लोगों पर हत्यार उठाना नैतिक रूप से अपनी ही सेनिकारेवाही की हर स्विकारने जैसा होगा इस जंग में जीत और हार किसकी होगी ये तो अलग मसला है मगर पहली बार दुनिया को महलाओं की तागत का अंदाजा हो रहा है विलो रिपोर्ट इंडिया पूस्ट नियूज